नमस्ते बच्चों, आज हम लोग एक कहानी सुनेंगे और ये कहानी है उल्लू और बिल्ली की। ठीक है? उल्लू और बिल्ली बहुत अच्छे मित्र थे, आज हम उनकी कहानी सुनेंगे। और इस कहानी में आपको मेरे शब्दों को ढूंढना है और बताना है कि कहाँ कहाँ मैंने संयुक्ताक्षर, पदेन, रेफ, Anuswar और Chandrabindoo का उपयोग किया है। ठीक है? तो कहानी ऐसी है, एक दिन उल्लू और बिल्ली दोनों समुद्र में नौका की सैर में गए। उनके पास हरे रंग की एक नौका थी और वे दोनों सैर में गए। दिन बहुत सुहावना था और वहाँ पे सूर्य आकाश में चमक रहा था। बिल्ली को लहरों को स्पर्श करना बहुत अच्छा लगता था। स्पर्श का मतलब है छूना, टच करना। लहरों को स्पर्श करना बहुत अच्छा लगता था और उल्लू को गिटार बजाना। तो उल्लू गिटार बजा रहा था, बिल्ली लहरें छू रही थी और अचानक उन्होंने देखा, ये क्या, चाँद निकल आया और एक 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 करके अनेक तारे आसमान में झिलमिलाने लगे। और बिल्ली ने सुंदर सा पुष्प भी अपने सर में लगाया था। तो वे दोनों बहुत खुश थे। धीरे धीरे उनकी नौका एक द्वीप में पहुँची। द्वीप का मतलब होता है आइलैंड। सो उस द्वीप में एक घना जंगल था, पर उनके आने से जंगल में मंगल हो गया और उन्होंने देखा कि वाह, इस द्वीप में तो एक सुअर रहता है और सुअर की नाक में एक सोने का नथ है। और उस सुअर ने उल्लू और बिल्ली का स्वागत किया और उपहार स्वरूप उन्हें अपने नाक की नथ अंगूठी के रूप में दी। तो उल्लू ने भी सुअर को कुछ पैसे दिए और दोनों बहुत खुश थे। दोनों जंगल में घूमते घूमते अचानक एक टर्की से मिले। टर्की एक पक्षी होती है। टर्की बहुत अच्छा संगीत गाती थी। उसे संगीत का बहुत ज्ञान था। तो टर्की ने उन्हें बहुत अच्छा संगीत सुनाया। दोनों बहुत खुश थे। फिर वे धीरे धीरे आगे बढ़े और वे साथ भोजन करने लगे। भोजन बहुत स्वादिष्ट था और उल्लू ने बिल्ली को अपने हाथों से चम्मच से भोजन कराया। चम्मच से जब बिल्ली खा रही थी, बहुत खुश थी। बिल्ली ने फिर से अपने बालों में पुष्प लगाया था और दोनों बहुत खुश थे। फिर वे दोनों लहरों के बीच बहुत सुंदर से संगीत गाने लगे और हमेशा खुश रहने लगे। तो ये थी उल्लू और बिल्ली की कहानी। ठीक है? तो अब आप मुझे बताइए कि इसमें संयुक्ताक्षर हम क्या क्या कौन कौन से संयुक्ताक्षर का उपयोग किए हैं? इसमें हम उल्लू, बिल्ली, द्वीप, स्वागत, चम्मच, पुष्प ऐसे संयुक्ताक्षरों का उपयोग किए हैं। और पदेन, बिल्कुल पदेन का भी उपयोग किए हैं। जैसे समुद्र समुद्र, प्रकृति, इन सब शब्दों में पदेन का उपयोग है। रेफ रेफ सूर्य, टर्की, सौंदर्य, ये सारे शब्द रेफ के उदाहरण हैं। फिर Chandrabindoo, चाँद, तारों, पहुँची, वहाँ, इन सब शब्दों में Chandrabindoo का उपयोग है। और Anuswar Anuswar जंगल, मंगल, अंगूठी, संगीत, हँसी, इन सब में Anuswar का उपयोग है। आप भी इन, इस कहानी में से अपने शब्द छाटिए और उन्हें अपने नोटबुक में लिखिए। धन्यवाद।